Hello, welcome to Tech Sharmit. आज के सेशन में हम देखेंगे किस किस तरह से हम CL program के थ्रू फाइल में से डेटा रिकॉर्ड डिलीट कर सकते हैं। ठीक है, अभी तक हमने कवर किया कि कैसे हम इंसर्शन ऑपरेशन परफॉर्म करते हैं, कैसे अपडेट ऑपरेशन परफॉर्म करते हैं। अब हम डिस्कस करने जा रहे हैं डिलीट ऑपरेशन के बारे में। ठीक है, तो उससे पहले मैं आपको ये प्रोग्राम दिखाऊं, मैं आपको अपनी फाइल दिखाता हूं और उसमें डेटा दिखाता हूं कि कौन से कौन सा डेटा अभी स्टोर्ड है। फिर उस डेटा में से कोई एक डेटा हम अपने CL program के थ्रू डिलीट करेंगे। तो फाइल देखने के लिए मैं कमांड हिट कर रहा हूँ S T R S Q L। वहाँ हम हमारी एक क्वेरी चलाएंगे select star from E M P P F। तो हम, अभी हमारे फाइल में ये डेटा है, सिक्स रिकॉर्ड्स हैं यहाँ पे, जिसमें एम्प्लॉय आईडी और एम्प्लॉय नेम है। ठीक है, तो अब हम क्या करेंगे, CL program के थ्रू इस लास्ट वाले रिकॉर्ड को डिलीट करने का ट्राई करेंगे जिसमें एम्प्लॉय आईडी है सिक्स। ठीक है, तो अभी हम अब हम प्रोग्राम डिस्कस करते हैं। प्रोग्राम बहुत सिंपल है, मैं इसको एडिट मोड में ओपन करता हूँ। यहाँ पे लाइन नंबर एट पे तो हम पीजीएम कमांड लिख रहे हैं, उसके बाद में हमने एक वेरिएबल डिक्लेयर किया है जिसका नेम है ई एम पी I D, जो एक डेसिमल वेरिएबल है और इसकी लेंथ है फोर। इसमें हम जो वैल्यू है वो सेट कर देंगे सिक्स, जो हमारी एम्प्लॉय आईडी होगी। तो क्या करेगा ये सिक्स एम्प्लॉय आईडी को डिलीट करेगा। ये वेरिएबल हम यूज़ करेंगे। हम एक डायनामिक क्वेरी लिख रहे हैं, नॉर्मली भी आप हार्ड कोड वैल्यू पास कर सकते हो, बट जैसा मैंने आपको लास्ट सेशन में बताया था कि अभी हम डायनामिक वाला ही देखेंगे क्योंकि वो बहुत सिंपल है। मतलब अगर आपको नॉर्मली हार्ड कोड करना है तो मैं उसका भी यहाँ पे डिस्कस कर लूँगा। ठीक है, तो कोई भी फाइल पे ऑपरेशन परफॉर्म करने से पहले हमें फाइल डिक्लेयर करना होगा। फाइल डिक्लेयर करने के लिए आपको लिखना होगा डी सी एल एफ, और फिर आप जैसे ही एफ फोर प्रेस करोगे तो आपको एक स्क्रीन मिलेगा। यहाँ पे आप फाइल नेम और लाइब्रेरी नेम स्पेसिफाई करोगे। हमारे केस में फाइल नेम है E M P P F और लाइब्रेरी का नेम है शर्मित वन। ठीक है, उसके बाद में हम यहाँ पे करें डिलीट करें डेटा फ्रॉम फाइल। तो उसके लिए वही कमांड हम यूज़ कर रहे हैं, RUNSQL. आपको RUNSQL लिखना है और फिर एफ फोर लेना है। इस स्पेस पे आपको क्वेरी लिखनी है। क्वेरी का पैटर्न मैं यहाँ बता देता हूँ किस तरह से लिखना है। आपको एसक्यूएल, फिर ओपनिंग पैरेंथेसिस, उसके बाद में आपको सिंगल कोट, सिंगल कोट के अंदर आपको लिखना है delete from E M P P F where E M P I D is. अब E M P I D को एज ए वेरिएबल पास करने के लिए हम क्या करेंगे, ट्रिपल सिंगल कोट लगाएंगे, डबल पाइप, परसेंटेज कैर, क्योंकि एक ये न्यूमेरिक वेरिएबल है, इसको कन्वर्ट कर रहे हैं कैरेक्टर में, और फिर डबल पाइप वापस से, और फिर ट्रिपल सिंगल कोट। ठीक है, इस तरह से हम अपना वेरिएबल पास करते हैं। और ये वाला जो कोट है ये हमारा क्वेरी का एंड है। यहाँ पे हमने क्वेरी स्टार्ट की थी तो वो यहाँ एंड होगा, और फिर बाद में क्लोजिंग पैरेंथेसिस, और कमिट में हम हमेशा रखते हैं ऑप्शन स्टार डन। ठीक है, तो आप डायरेक्टली इस तरह से क्वेरी भी लिख सकते हो, या फिर आप RUNSQL लिख के एफ फोर करोगे और यहाँ पे अपनी क्वेरी इस तरह से लिख सकते हो। ठीक है, ये जो प्लस आ रहे हैं ये ऑटोमेटिकली आ जाएंगे। अगर आप जैसे डायरेक्ट क्वेरी लिख रहे हो तो आपको ये लगाना पड़ेगा, अदरवाइज एफ फोर करने के बाद में आप अपनी नॉर्मल क्वेरी लिखोगे तो वो ऑटोमेटिकली उसको एडजस्ट कर देगा। ठीक है, अब तो पैटर्न वही है कि जब भी वेरिएबल पास करना तो ट्रिपल सिंगल कोट, फिर डबल पाइप, फिर वैल्यू जो भी है। अगर न्यूमेरिक वैल्यू है तो परसेंटेज कैर के साथ रखना होगा, अदरवाइज आप डायरेक्टली भी रख सकते हो। तो यहाँ पे जैसे मैंने रखा है वैल्यू और फिर वापस डबल पाइप और ट्रिपल सिंगल कोट, तो ये हमारा एक वेरिएबल कंसिडर होगा। अगर आपको वैल्यू हार्ड कोड करनी है तो आपका क्या करना है, सिंपल से दो कोट लगाने सिंगल, और उसमें जो भी वैल्यू जैसे सिक्स करना है तो सिक्स कर दिया और फिर इसे डबल कोट। तो ये हार्ड कोड करना है तो उस टाइम पे वेरिएबल की जगह आप ये लिखोगे, ठीक है। बट मैं आपको रिकमेंड करूँगा कि आप हमेशा डायनामिक क्वेरी लिखें, जिससे क्या है जब भी आपका क्वेरी में कोई चेंज करना है तो आप वेरिएबल की वैल्यू चेंज कर सकते हो, जिससे आपकी क्वेरी इंपैक्ट नहीं करेगी। फिर हमने लाइन नंबर 24 पे एक मैसेज प्रिंट करा दिया S N D P G M M S G command की हेल्प से, जो है रिकॉर्ड डिलीटेड। और लास्ट में लाइन नंबर 26 पे हम रिकॉर्ड को, प्रोग्राम को एंड कर रहे हैं एंड पी जी एम कमांड से, ठीक है। अब मैं इसको कंपाइल करता हूँ तो ये कंपाइल हो चुका है। अब हम इसको कॉल करेंगे, तो मैंने कॉल किया तो मैसेज हमारे को मिला रिकॉर्ड डिलीटेड। अब हम क्वेरी चलाते हैं और देखते हैं कि क्वेरी में डेटा है या नहीं। क्वेरी है select star from E M P P F, E M P P F. तो ये देखो यहाँ से सिक्स रिकॉर्ड डिलीट हो गया। तो ये बहुत ही सिंपल वे है जिससे आप अपनी जो पी एफ है या फाइल है उसका डेटा डिलीट कर सकते हो डायरेक्टली CL program से, ठीक है। आपको कुछ नहीं करना, आपको एक डायनामिक क्वेरी लिखनी है और उस क्वेरी को हिट करना है RUNSQL Command के थ्रू। तो इस सेशन के लिए यही था। नेक्स्ट सेशन में हम बाकी सभी टॉपिक डिस्कस करने वाले हैं। So thank you for watching Tech Sharmit.